हाय फ्रेंड्स, एक बहुत ही प्यारी सी Success story है और इस Success story से आप लोगों को बहुत सारी सीख मिलेगी। जो आप लोग techniques कर रहे हैं उनको किस तरह से करना चाहिए वो आपको जानने के लिए मिलेगा और वो ही आप लोगों को आपकी Wish की मैनिफेस्टेशन में बहुत आगे ले जाएगा, मतलब मैनिफेस्ट कराएगा। प्लीज़ ध्यान से सुनिए। हाय मैम, आज मैं अपनी एक Success story आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको पता है कि मैं आपकी वीडियोस रोज़ फॉलो करती हूँ और LOA की मदद से मैंने दो तीन बार टेक्स्ट मैसेज मैनिफेस्ट भी किया है, लेकिन जैन के स्टार्टिंग में लाइफ में प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, चाहे वो हेल्थ इश्यूज़ हो या फिर फैमिली प्रॉब्लम्स। घर में ऐसा माहौल हो गया था कि मेरी फैमिली सेपरेट हो गई थी और कुछ टाइम के लिए मैं बहुत परेशान थी और मेरे एसपी से भी बात होना बंद हो चुकी थी। बहुत पहले ही ये सब कुछ लेकर मैं बहुत डाउन हो गई थी। जब ही जब भी मैं एसपी को मैनिफेस्ट करने के लिए बात आ, बताती थी तो मैं पूरी नेगेटिव हो जाती थी। दो तीन दिन करने के बाद बंद कर देती थी और ये चीज़ काफ़ी दिनों से रिपीट हो रही थी। तब मैं यूनिवर्स को मैंने यूनिवर्स को बोला कि अब बस मुझसे नहीं हो पाएगा, लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स, आप कुछ करो, ये आपके हाथ में है। उस समय मुझे पता नहीं क्या क्यों जब भी मैं ये कहती थी हर समय वाटर अफर्मेशन Hooponopono प्रेयर और Self Love की थंबनेल में मैं देखती थी। ये चीज़ बहुत दिन से होने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि शायद मुझे हीलिंग की ज़रूरत है, क्योंकि मैं परेशान होकर क्योंकि मैं परेशान होकर रोती थी बहुत। तब मैंने स्टार्ट किया वाटर टेक्निक, जहां मैं पानी को देखते हुए Hooponopono प्रेयर चैंट करती थी और कुछ अफर्मेशन बोलती थी और पानी पीने के समय विजुअलाइज करती थी कि एक वाइट लाइट मेरी बॉडी में जाके सब दर्द को हील कर रही है। मैं ये चीज़ सिर्फ तीन दिन मैंने ये चीज़ सिर्फ तीन दिन किया, टू बी वेरी ऑनेस्ट। उसके बाद मैं हील हो गई, बहुत पॉजिटिविटी हो गई, बहुत पॉजिटिव हो गई। मैं ग्रैटिट्यूड जर्नल में भी अफर्मेशन लिखती थी खुद के लिए और फैमिली के लिए भी, और हम सब एक साथ खुश हैं। मुझे रियलाइज़ हुआ कि मेरे लिए मैं और मेरी हेल्थ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। एसपी से आ, तो मैंने ट्रिपल फाइव टेक्निक फॉलो किया और आज मैं पूरी ठीक हो गई हूँ। आज मुझे लगता है कि ये सब आज मुझे लगता है कि ये सब कुछ यूनिवर्स की तरफ से साइन मेरे लिए था। मैं बहुत खुश हूँ, पॉजिटिव हूँ। मैं Self Love की पावर और इम्पोर्टेंस बहुत अच्छे तरह से समझ गई हूँ। LOA ने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी है। मैं ये चीज़ें मैं ये चीज़ समझ गई हूँ कि प्रोसेस को एंजॉय करना है ताकि हमें भी वो चीज़ अच्छी लगे करने में। आउटकम के पीछे भागने से कोई फ़ायदा नहीं होता।
आ, होता है कुछ दिन बाद फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, जो गलती मैं एसपी को मैनिफेस्ट करने के समय कर रही थी। पूरी की पूरी रिसीविंग मोड में रहना है ब्लेसिंग्स के लिए, हो जाता है। कभी-कभी लाइफ में प्रॉब्लम्स, नेगेटिविटी भी आ जाती है, बट हर चीज़ का सॉल्यूशन भी होता है। Thank you so much universe, thank you so much ma'am, आपने मुझे बहुत हेल्प किया है और आपकी वीडियोज़ वीडियोज़ भी। होप आपको मेरी Success story पसंद आई है और इसे ज़रूर शेयर करना ताकि आ, और भी लोग समझ पाएँ खुद की गलती को, और bless me so that I can manifest my SP very fast and share another success story with you all. Thank you so much ma'am, lots of love. Thank you dear, thank you so much. And yes, ये Success story में जो सीख आप लोगों को मिलती है वो ये कि जब आप लोग कोई techniques कर रहे हो, आपने मुझे कंसल्ट किया है तो, या खुद से कोई टेक्निक कर रहे हैं या मेरी वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं, कोई भी टेक्निक उठा करके करते समय आप लोगों को हैप्पी मोड में ही रहना है, because आप सब अगर अपनी Wish मैनिफेस्ट कर रहे हो तो हैप्पीनेस मैनिफेस्ट करना चाहते हो। आपके लिए आपकी Wish अगर आपको मिल गई तो वही हैप्पीनेस है, और उस हैप्पीनेस को मैनिफेस्ट करने के लिए वाइब्रेशंस भी हैप्पी वाले भेजने होंगे। सो जब आप techniques करते हो तो पूरे विश्वास के साथ खुश होके लाइट रह के करो, फिर आप देखोगे कि एक छोटा सा टेक्निक भी आपके लिए मिरेकल्स करके दिखा देगा। ओके, techniques को करने के बाद तुरंत डेस्परेट होने की या फिर एकदम बहुत ज़्यादा परेशान होने के रिजल्ट्स के बारे में स्टार्टिंग से ही सोचने की कि क्या होगा, नहीं होगा, कैसे होगा, इतना कॉन्शियस हो जाने की ज़रूरत ही नहीं है। बहुत लाइट रहिए, बहुत जितना ईजी रहोगे उतना ईजी ही मैनिफेस्टेशन के पाथ को आप क्रिएट करोगे। उसके रास्ते में जो ब्लॉकेजेस हैं वो आपके इजी रहने से जो वाइब्रेशंस फ्लो होंगी तो ब्लॉकेजेस भी अपने आप इजी हो जाएंगे, हट जाएंगे। ओके, सो बहुत इजी और बहुत I would suggest कि बहुत ही नॉर्मल और बहुत पॉजिटिव रह करके मैनिफेस्ट कीजिए, techniques को खुश होके करिए, फिर देखिएगा miracles. So that's all guys, thank you so much, God bless you all, stay positive, stay safe.